नमस्कार। George Bernard Shaw का नाटक Arms and the Man detailed videos में अपलोड कर चुकी हूँ। पूरा नाटक अपलोड हो चुका है। आ, सात वीडियोस हैं और जो लास्ट का वीडियो है उससे हालाँकि मैंने तीन एक्ट हैं और हर एक्ट को दो दो पार्ट में बांटने का मेरा इरादा था। तो फ़र्स्ट एक्ट के दो वीडियो हैं सेकंड एक्ट के दो वीडियो हैं। थर्ड एक्ट में थोड़ी गड़बड़ हो गई थी तो उसके तीन वीडियोस हो गए हैं, लेकिन आप लोगों को शायद कोई कंफ्यूजन हो गया तो आप बीच वाला एक वीडियो थर्टी सिक्स मिनट का वो नहीं देख रहे हैं और सीधा तीसरे वाले वीडियो को ही देख रहे हैं तो पता नहीं आप कैसे कनेक्ट कर पा रहे हैं। जब तक उस थर्टी सिक्स मिनट वाले वीडियो को नहीं देखेंगे, आप लास्ट सीन को कैसे कनेक्ट कर रहे हैं उससे? तो उन वीडियोस को देख लीजिए, थर्टी सिक्स मिनट वाले उस वीडियो को भी मत छोड़िए, बीच में आता है वो। आज के इस वीडियो में हम कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखेंगे। कुछ क्या ढेर सारे हैं, मैंने दो तीन बुक्स में से आपके लिए छांटे हैं। तो पहले इस बुक में से देखते हैं। हो सकता है एक दो क्वेश्चन की रिपीटिशन हो जाए, लेकिन अगर रिपीटिशन होती भी है तो आपका वो क्वेश्चन अच्छे से तैयार हो जाएगा। पहला क्वेश्चन है Sergius is the hero of the battle of, यानी सर्जियस हीरो है किस बैटल का? अकॉर्डिंग टू कैथरीन, कैथरीन के अनुसार तो वो स्लिवनिट्जा, आपको जगह का नाम याद रखना है, जो युद्ध हो रहा था वो स्लिवनिट्जा में हो रहा था। अगर आपने वो वीडियोस देखे हैं डिटेल्ड वीडियो, तब तो आपको अच्छे से याद ही होगा। और मैं बार-बार गुजारिश यही करती हूँ कि आप डिटेल्ड वीडियो ज़रूर देखिए, भले ही आपका exam multiple choice question based हो, लेकिन डिटेल में आपको नाटक को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, the first name of Major Petkoff is, तो उनका फर्स्ट नेम पॉल है, आपने सुना ही होगा, कैथरीन उनको पॉल नाम से ही पुकारती हैं। The first act of the play takes place in November 1885। November 1885 में पहला सीन है, पहला एक्ट है। फिर है fourth question, Raina and Sergius were very fond of reading. तो रैना और सर्जियस बहुत शौकीन थे पढ़ने के, बायरन एंड पुश्किन, बायरन और पुश्किन दोनों ऑथर्स को बहुत पढ़ते थे ये लोग, तभी इसीलिए वो लोग रोमांटिक भी थे दोनों। The Bulgarian army was commanded by, Bulgarian army पर जो कमांड किया जा रहा था, नियंत्रण का किया जा रहा था, वो रशियन ऑफिसर्स के द्वारा किया जा रहा था। फिर सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, in Arms and the Man who is compare to Don Quixote charging at the windmills. तो डॉन क्विक्सोट से किसकी तुलना की गई है आर्म्स एंड द मैन में? सर्जियस की की गई है। सर्जियस ने जिस तरीके से चढ़ाई की थी, मतलब सर्जियस बुल्गेरियन आर्मी में मेजर है और उसने चढ़ाई की थी, सर्बियन आर्मी के ऊपर अटैक किया था, तो वहाँ उसकी तुलना की गई है डॉन क्विक्सोट से। फिर Raina uses the epithet chocolate cream soldier for, Raina ने ये जो एपिथेट माने एडजेक्टिव होता है, तो ये एपिथेट चॉकलेट क्रीम सोल्जर किसके लिए यूज़ किया है? ब्लंशली के लिए यूज़ किया है। निकोला इज़, निकोला है श्रीउड एंड इंटेलिजेंट, वो तेज है, चालाक है और इंटेलिजेंट है, होशियार है। हालाँकि एक जो दूसरी बुक है वहाँ पर उसको बफून कहा गया है। एक और बुक में अभी मैं उसमें से भी अपलोड करूँगी क्वेश्चंस, आपको दिखाऊँगी। तो वहाँ निकाल निकोला को बफून कहा गया है, लेकिन निकोला को आप देख रहे हैं कि उसकी प्लानिंग कितनी ऊँची है कि भाई मैं एक शॉप अपनी रखूँगा, सोफिया में एक दुकान खोलूँगा और वहाँ पर लूका की अगर बड़े घर में शादी हो जाती है तो वो मेरी कस्टमर बन के आएगी, साथ में बड़े घरों की बाकी औरतों को भी लेकर आएगी। तो इसे लगता है कि निकोला थोड़ा श्रूड है, चालाक है। तो यही ऑप्शन यहाँ पर सही लगा मुझे। फिर है Sergius cavalry charge on the Serbs was in fact. Sergius का कैवलरी चार्ज जो था सर्ब्स पर वो कैसा था? अनप्रोफेशनल एंड फूल हार्डी। अनप्रोफेशनल था मीन्स अव्यावसायिक था, फूल हार्डी मतलब बेवकूफ़ी से भरा हुआ था। उसने जो अटैक किया घुड़सवारों का सर्बियन आर्मी पर, वो बेवकूफ़ी से भरा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है Catherine's attitude to Sergius cavalry charge is. Catherine का एटीट्यूड सर्जियस के कैवलरी चार्ज के प्रति, उसने जो घुड़सवारों का आक्रमण किया था आ, उसके प्रति कैथरीन का एटीट्यूड क्या से है? रोमांटिक है, बड़ा मतलब कल्पना से भरा हुआ, बड़ा आदर्श से भरा हुआ, बहुत तारीफ करती हैं वो उस कैवलरी चार्ज की। तो यहाँ हमारा सही जवाब होगा romantic. Bluntschli carries his in his cartridge cases, अपने कार्ट्रिज यानी कारतूसों के बक्से में ब्लंशली क्या रखता है? चॉकलेट्स रखता है। He did it like an operatic tenor who speaks these words about whom. तो ये शब्द किसने कहे हैं, किसके बारे में? ब्लंशली ने सर्जियस के बारे में। The Serbs could not repel Sergius cavalry charge, यानी जो सर्बियन आर्मी थी, सर्ब सर्ब्स थे, सर्बियन लोग थे, could not repel मतलब सामना नहीं कर पाए, विरोध नहीं कर पाए सर्जियस के घुड़सवार सेना के आक्रमण का। क्यों नहीं कर पाए? They were supplied wrong kind of ammunition, उनको गलत गोला बारूद दिया गया था, जो कार्ट्रिज उनको दे, दिए गए थे वो उनके काम नहीं कर रहे थे, तो इसलिए उनकी सेना हार गई। A regular handsome fellow with flashing eyes and lovely moustache, shouting his war cry and charging like Don Quixote at the windmills. Who describes whom in these words? कौन किसका वर्णन कर रहा है इन शब्दों में? यानी बड़ा हैंडसम फेलो, बड़ा खूबसूरत सा युवक जिसकी चमकती हुई आँखें, <coughs> प्यारी सी मूछें और डॉन क्विक्सोट की तरह विंड मिल्स पर, पवन चक्कियों पर चिल्लाता हुआ, अटैक करता हुआ वो लग रहा था। तो ब्लंशली डिस्क्राइब सर्जियस, यहाँ ब्लंशली सर्जियस का डिस्क्रिप्शन दे रहा है इन शब्दों में। अगर आपने डिटेल्ड वीडियो देखे तो आप इसमें से सारे क्वेश्चंस को कर पा रहे होंगे। आप पहले ही अंदाज़ा लगा लेते होंगे, जैसे ही क्वेश्चन मैं पढ़ती हूँ आपको आंसर का अंदाज़ा लग जाता होगा अगर आपने डिटेल्ड वीडियो देखे हैं तो। While talking about the hospitality of Petkoffs, यानी पेटकॉफ लोगों की हॉस्पिटलिटी यानी कि मेहमान नवाजी के बारे में बात करते हुए Raina makes a reference to, Raina एक रेफरेंस देती है यानी संदर्भ देती है किसका, एर्नानी का। Bluntschli is a Swiss, Bluntschli एक स्विट्जरलैंड वासी है। Raina utters the words the poor darling, तो रैना ये जो शब्द कहती है बेचारा प्यारा, तो किसके लिए कहती है, ब्लंशली के लिए कहती है। जब वो आ, सो जाता है, अपनी माँ को लेकर आती है कैथरीन को, तब तक ब्लंशली सो जाता है और सोते हुए ब्लंशली को देखकर वो कहती है poor darling. Nicola dreams of opening a shop in, Nicola का सपना है एक दुकान खोलने का, कहाँ पर, सोफिया, सोफिया में। ये जगहों के नाम आपको याद रखने हैं। स्लिवनिट्जा में युद्ध हुआ था, वो जगह का नाम याद रखना है। निकोला ने सपना देखा है अपनी दुकान खोलने का सोफिया में, तो सोफिया का नाम याद रखिएगा। Catherine wants to make Prince Alexander the emperor of Balkans. Major Petkoff holds daily washing, इसका जवाब होगा as responsible for Catherine sore throat. Catherine का क्या है, गला खराब रहता है। जब वो कहती हैं कि भाई मेरा गला खराब है, तो मेजर पेटकॉफ कहते हैं कि तुम रोज क्यों नहाती हो, है ना, रोज नहाओगी तो गला ही खराब रहेगा, हफ्ते में एक दिन नहा लिया करो, उतना काफ़ी है। तो रोज नहाना उनके हिसाब से गला खराब रहने का कारण है। What does Catherine get installed in her house, यानी कैथरीन अपने घर में क्या चीज़ लगवाती हैं। When Major Petkoff is away fighting against the Serbs, जब मेजर पेटकॉफ दूर होते हैं, सर्बियंस के खिलाफ लड़ रहे होते हैं, उस वक्त वो एन इलेक्ट्रिक बेल, एक बिजली की घंटी लगवाती हैं वो। He was like a commercial traveller in uniform, वो एक व्यापारिक यात्री जैसा था यूनिफॉर्म पहने हुए। Who utters these words about whom, ये शब्द कौन बोलता है और किसके बारे में? ये शब्द सर्जियस बोलता है ब्लंशली के बारे में। तो ये सब कुछ आपको आराम से याद तब रहेगा जब आपने डिटेल में ये पूरा नाटक पढ़ा होगा। तो इसलिए मैं बार-बार कहती हूँ कि ये रट नहीं सकते आप इन सब चीज़ों को, कितना रटेंगे कि किसने किसके बारे में कहा है, किसने क्या बात कही है। ये सारे डायलॉग्स आपको तभी अच्छे से याद रहते हैं जब आपने पूरा नाटक खुद पढ़ा हो। तो एक बार मेरी गुजारिश यही है कि उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए, थोड़े टाइम कंज्यूमिंग है, मुझे बनाने में भी टाइम लगा उनको, मैंने इतनी मेहनत की है तो थोड़ी आप भी कीजिए, उनको देख लीजिए, आपके लिए आसानी होगी। तो किसने क्या बात किसके बारे में कही है ये ज़्यादा आप रट नहीं सकते, दो चार डायलॉग्स ही रट पाएंगे। नेक्स्ट है you are an abominable little, ये कोल्ड यहाँ पर छपा हुआ है, मिसप्रिंट है, क्लॉड है जो ओरिजिनल टेक्स्ट में क्लॉड है, of common clay. You are मतलब तुम हो, एन एबोमिनेबल मीन्स घृणित, लिटिल क्लॉड का मतलब छोटा सा ढेला, ऑफ कॉमन क्ले सामान्य मिट्टी का, है, तुम एक मिट्टी का ढेला हो। Who abuses, कौन गाली देता है, हुम और किसको, विद these words इन शब्दों में। तो ये शब्द सर्जियस ने लूका के बारे में बोले हैं कि तुम तो ना मिट्टी का ढेला हो। The second act begins on the six March 1886। तो आपको याद होगा सेकेंड एक्ट जब शुरू होता है तो वहाँ सबसे पहले यही सेंटेंस है कि आज जो दिन है वो सिक्स्थ मार्च 1886 है। तो ये आपको याद रखना है। आ, फिर आगे बढ़ते हैं। The three regiments are to be sent to, तीन रेजिमेंट्स कहाँ भेजी जानी है? फिलिप्पोपोलिस। अगर आपने देखा है तो याद ही होगा आपको कि फिलिप्पोपोलिस भेजी जानी थी तीन रेजिमेंट, उनके लिए परेशान थे ये लोग। फिर है what is the designation of Bluntschli, Bluntschli का डेजिग्नेशन क्या है? वो कैप्टन है। टू फील एब्सोल्युटली कंफर्टेबल यानी पूरी तरीके से आरामदायक महसूस करने के लिए Major Petkoff only misses one thing. Major Petkoff केवल एक चीज़ को मिस कर रहे हैं, एक चीज़ कम है जिसकी अगर वो उनको मिल जाए तो वो पूरी तरीके से कंफर्टेबल हो जाएंगे। What is it, और वो चीज़ क्या है? His coat, उनका कोट। अगर आपने वीडियो देखे तो आपको याद ही होगा कि कोट ब्लंशली को दे दिया था रैना और कैथरीन ने कि भाई ये कोट पहन के तुम जाओ, मेजर पेटकॉफ का कोट है, चुपचाप निकल जाओगे, कोई ध्यान नहीं देगा, मेजर पेटकॉफ ही समझेंगे लोग। तो फिर आगे बढ़ते हैं। When you strike that noble attitude, यानी जब तुम ये अपना अच्छा व्यवहार दिखाती हो, एंड स्पीक और बोलती हो, इन that thrilling voice, उस रोमांचक आवाज़ में, I admire you, तो मैं तुम्हारी तारीफ करता हूँ, but I find it impossible, लेकिन मुझे यह असंभव लगता है, to believe a single word, एक भी शब्द पर विश्वास करना, यू से, जो तुम कहती हो। Who is speaking to whom here, यहाँ पर कौन बोल रहा है और किससे बोल रहा है ये शब्द? ये शब्द ब्लंशली रैना से बोल रहा है।
Next, who claims to have made a woman of Louka? कौन ये दावा करता है कि उसने लूका को एक संभ्रांत महिला बनाया? निकोला। सही जवाब है इसका, क्योंकि निकोला ही कहता है कि मैंने तुम्हें एक गंवार लड़की से एक संभ्रांत लेडी महिला बनाया। The way to get on as a lady, यानी the way माने तरीका, टू गेट ऑन माने बने रहने का, जारी रखने का, जीवन जीने का, एज अ लेडी एक संभ्रांत महिला की तरह, इज़ द सेम वैसा ही है, as the way to get on as a servant, जैसे कि एक नौकर के रूप में अपना जीवन जारी रखना। Who speaks this this sentence, ये वाक्य किसने बोला है? ये निकोला ने बोला है। फिर नेक्स्ट देखते हैं, सर्जियस क्लेम्स, सर्जियस दावा करता है, if I loved you and I were, अगर मैं तुमसे प्यार करता और मैं होता द ब्लैंक स्पेस हिमसेल्फ, और मैं होता, I would set you on the throne by my side, तो मैं तुमको अपने बगल में अपनी गद्दी पर बिठाता। तो यहाँ क्या आएगा? आपने पढ़ा है आ, तो आपको ज़रूर याद होगा कि यहाँ पर जार आएगा, C Z A R tsar, यानी <coughs> रूस में जार का शासन था ना बोल्शेविक क्रांति होने से पहले, तो अगर मैं जार होता तो मैं तुम्हें गद्दी पर अपने बगल में बिठाता। ये सर्जियस कहता है लूका से। O war war the dream of patriots and heroes, अरे युद्ध ये तो एक सपना होता है देशभक्तों का और नायकों का। Who utters these words, ये शब्द कौन बोलता है? सर्जियस बोलता है। Next question, life is a farce, life एक फार्स है यानी हास्यास्पद वस्तु है। Who says this in Arms and the Man, ये बात कौन कहता है आर्म्स एंड द मैन में? सर्जियस कहता है। Who according to Nicola, Nicola के अनुसार कौन had a soul above her station, यानी उसके अंदर आत्मा थी उसके स्थान से ऊपर। स्टेशन माने पद हो सकता है, जैसे कि लूका के लिए ये शब्द कहे हैं निकोला ने कि लूका एक नौकरानी है, लेकिन उसकी जो आत्मा है वो एक नौकरानी की नहीं है, वो उसके स्टेशन से यानी उसके पद से ऊपर की आत्मा है। Raina is years of age, कितने साल की है रैना? ट्वेंटी थ्री ईयर्स की है। Who says that he has got an incurably romantic disposition, कौन ये कहता है कि उसका डिस्पोजिशन माने व्यवहार, इनक्योरेबली माने लाइलाज तरीके से रोमांटिक है। तो <coughs> ये बात ब्रंशली कहता है कि मेरा जो व्यवहार है वो लाइलाज तरीके से रोमांटिक है।
Does Bluntschli own a tea garden also? Bluntschli का एक चाय बागान भी है क्या? यस, हाँ। How many medals has Bluntschli won for distinguished services? <coughs> Bluntschli ने कितने मेडल जीते हैं खास सेवा के लिए, विशेष सेवा के लिए? Four. What a man, is he a man? क्या आदमी है, क्या वो एक आदमी है? Who whom do these words refer to? ये शब्द किसको रेफर करते हैं? ब्लंशली को। ब्लंशली के बारे में ये लास्ट डायलॉग है। यहाँ पर आके Arms and the Man नाटक खत्म होता है और ये लास्ट में सर्जियस बोलता है ब्लंशली के बारे में, तो ये इम्पोर्टेंट है अपने आप में, आपको याद रखना है। रैना इज, रैना है अ बुल्गेरियन, वो बुल्गारिया की एक नागरिक है। Nicola is middle aged, Nicola एक आ, मतलब आप इसको अधेड़ कह सकते हैं, हिंदी में अधेड़ बोलते हैं, वयस्क लगभग चालीस के एज के आसपास जो लोग होते हैं वो अधेड़ कहलाते हैं, चालीस से पचास साठ उधर साठ में तो फिर बुजुर्ग में आ जाते हैं। Louka finally marries Sergius, Louka अंत में सर्जियस से शादी करती है। The title of the play is lifted from a line, यानी ये जो टाइटल है इस नाटक का वो कहाँ से लिया गया है? एक लाइन है वर्जिल की लिखी हुई, तो वर्जिल की लाइन से लिया गया है, ए नीड से लिया गया है वर्जिल के। Catherine is a woman of about forty years of age, Catherine जो है वो चालीस साल की महिला है, तो ये भी अधेड़ हो गई ना। रैना मैरिज ब्लंशली, रैना ब्लंशली से शादी करती है because, क्योंकि he is a rational man, वो एक तार्किक व्यक्ति है। The main theme, मुख्य विषय वस्तु ऑफ the play, नाटक Arms and the Man is, Arms and the Man की है वॉर एंड लव, युद्ध और प्रेम, ये मुख्य विषय वस्तु है, थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Arms and the Man is, Arms and the Man है एन एंटी रोमांटिक कॉमेडी, ये तो आपको याद रखना ही है और वैसे भी सब टाइटल भी लिखा हुआ जब हमने शुरू किया था तब भी ये हमने डिस्कस किया था। The marriage between Sergius and Louka is indicative of, यानी सर्जियस और लूका की जो शादी है वो इशारा करती है, दिखाती है शॉ का सोशलिज्म, समाजवाद, क्योंकि लूका एक नौकरानी है और सर्जियस एक बहुत बड़े घराने का लड़का है और मेजर है आर्मी में, तो इन दोनों की जो शादी है वो सोशलिज्म दिखाती है, समाजवाद दिखाती है, होती नहीं है जनरली इस तरीके से। The play Arms and the Man was published in the year, ये जो नाटक है Arms and the Man, इसके बारे में आपको बड़ा कंफ्यूजन रहेगा।
क्योंकि ये नाटक प्रोड्यूस हुआ था अट्ठारह सौ चौरानवे में, यानी थिएटर में दिखाया गया था, और पब्लिश हुआ था अट्ठारह सौ अट्ठानवे में। तो बुक वाले भी इसकी डेट के लेकर कंफ्यूज्ड हैं। कई बुक्स में आपको जो 1894 जैसे कि इस बुक में भी दिया हुआ है। अब इन्होंने पब्लिक के यहाँ पर दिया है पब्लिश्ड इन द ईयर, जबकि पब्लिश हुआ वो 1898 में और प्रोड्यूस हुआ 1894 में। चलिए, अगर इन्होंने 1898 ना भी दे रखा है तो 1894 दे रखा है, हम इसको मार्क कर देंगे। लेकिन समस्या हमारे सामने जब आएगी जबकि दोनों डेट्स दे रखी होंगी, कहीं ऑप्शंस में अठारह सौ चौरानवे भी दे रखा होगा, अठारह सौ अट्ठानवे भी दे रखा होगा, तब आपके सामने धर्म संकट होगा कि हम कौन सी डेट लगाएँ। हालाँकि ईश्वर से प्रार्थना यही कीजिए कि आपके एग्ज़ाम में ऐसा ना हो कि अठारह सौ चौरानवे भी दे रखा हो, अठारह सौ अट्ठानवे भी दे रखा हो, क्योंकि इस बुक में तो अठारह सौ चौरानवे ही दे रखा है, लेकिन कुछ एक बुक ऐसी है, अभी मैं उसमें से भी आपको क्वेश्चंस कराऊँगी जिसमें दोनों डेट्स दे रखी हैं, तब आपके लिए बड़ी मुसीबत हो जाएगी। <coughs> लेकिन आप ये दोनों डेट्स नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक में कि इसको प्रोड्यूस किया गया था, मतलब कि थिएटर में दिखाया गया था अठारह सौ चौरानवे में और पब्लिश किया गया था अठारह सौ अट्ठानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the play Arms and the Man was included in the volume. ये जो नाटक है आर्म्स एंड द मैन, एक वॉल्यूम में जिसमें इंक्लूड कर किया गया था वो थे plays un plays pleasant, plays हाँ प्लेज प्लीजेंट यानी अच्छे नाटक, खुशनुमा नाटक। तो इस तरीके से एक कलेक्शन था प्लेज का जिसमें कि प्लेज प्लीजेंट नाम से कलेक्शन था जिसमें Arms and the Man included था। तो याद रखना है आपके लिए, इंपॉर्टेंट भी है। Shaw's plays are the plays of, Shaw के जो नाटक होते हैं वो कैसे होते हैं, वो प्लेज ऑफ रियलिज्म, वास्तविकता से भरे हुए नाटक होते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 देखते हैं, Shaw's plays are the plays of ideas. Shaw के जो नाटक हैं वो ड्रामा ऑफ आइडियाज़ में ही तो आते हैं। तो ये ये भी याद रखना है आपको, शॉ के जो नाटक हैं वो रियलिज्म से भरे हुए हैं और शॉ के जो नाटक हैं वो आइडियाज़ से भरे हुए हैं, ड्रामा ऑफ आइडियाज़ में इंक्लूड किया जाता है इनको। Shaw was most influence by, Shaw सबसे ज़्यादा प्रभावित था इब्सन से, हेनरिक इब्सन से। In the play Arms and the Man, Arms and the Man नाटक में Bluntschli is Shaw's mouthpiece. Bluntschli Shaw Shaw का माउथ पीस है, यानी आ, हिंदी का वर्ड मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट वर्ड, ये मतलब ये होता है कि अपनी बात लेखक जिसके मुंह से कहलवाता है वो माउथ पीस कहा जाता है।
Arms and the Man may be categorised, यानी कैटेगराइज्ड होना चाहिए। Arms and the Man को किस कैटेगरी में रखा जा सकता है? प्रॉब्लम प्ले, प्रॉब्लम प्ले वैसे रियलिस्टिक प्ले होना चाहिए। चलिए यहाँ पर रोमांटिक प्ले तो ये है नहीं, सरियलिस्टिक भी नहीं है, सेंटिमेंटल कॉमेडी भी नहीं है, तो जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं इनमें से जो बेस्ट ऑप्शन है वो प्रॉब्लम प्ले ही है। हालांकि प्रॉब्लम प्ले जो कैटेगरी है उसमें जॉन गोल्सवर्दी के नाटक रखे जाते हैं। Arms and the Man या फिर George Bernard Shaw के जो नाटक हैं वो ड्रामा ऑफ आइडियाज़ कहलाते हैं। तो अब यहाँ पर ड्रामा ऑफ आइडियाज़ तो दे ही नहीं रखा ऑप्शंस में, तो हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन यही रहेगा प्रॉब्लम प्ले। ये एक दूसरी बुक है, फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस हम कर चुके हैं लगभग उस बुक में से, और फिफ्टी क्वेश्चंस यहाँ भी दे रखे हैं। कुछ क्वेश्चंस हो सकता है रिपीट हो जाएं, लेकिन काफ़ी क्वेश्चंस इसमें अलग ही हैं, ज़्यादातर क्वेश्चंस इसमें अलग हैं। और अपलोड तो मैं ये कर रही हूँ बी ए थर्ड सेमेस्टर के लिए, लेकिन कोई भी आ, ऐसा ना तो यूनिवर्सिटी है, ना कोई ऐसा क्लास है, ना ना कोई ऐसा कंपटीशन है जिसमें George Bernard Shaw के ऊपर क्वेश्चन ना आते हों, तो सभी के लिए यूज़फुल है। इसलिए मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैक्सिमम क्वेश्चंस इस वीडियो में इंक्लूड कर दूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, where was G B Shaw born? George Bernard Shaw का जन्म कहाँ हुआ था? डबलिन में हुआ था। G B Shaw was born in the year, किस साल में जन्म हुआ? अठारह सौ छप्पन में पैदा हुए वो। With which periodical Shaw was not associated, इनमें से कौन से पीरियडिकल से आ, ये संबंधित नहीं थे शॉ? संडे मेल से संबंधित नहीं थे। पॉल मॉल गजेट के लिए उन्होंने आर्टिकल्स लिखे हैं, the world के लिए भी लिखा है, सैटरडे रिव्यू के लिए भी लिखा है उन्होंने, लेकिन संडे मेल के लिए उन्होंने नहीं लिखा। फिर which of the play was not written by G B Shaw, ये जो दिए हैं इनमें से ये इडीप्स कोई प्ले नहीं है उनका, बाकी तीनों तो हैं। G B Shaw received Nobel Prize for literature, G B Shaw ने लिटरेचर का नोबेल प्राइज रिसीव किया। कब रिसीव किया? 1925। अच्छा पता है 1925 में ये जो कमेटी है, स्वीडन की कमेटी है, अल्फ्रेड नोबल की एक संस्था है, उनका ट्रस्ट है, तो उस ट्रस्ट ने कहा कि जितने भी नॉमिनेशंस हुए हैं इस साल लिटरेचर के लिए, उनमें से कोई भी इस लायक लग नहीं रहा कि जिसको नोबेल प्राइज़ दिया जाए। तो उन्होंने निर्णय लेते लेते इतना टाइम लगा दिया कि 1925 में नोबेल प्राइज़ दे ही नहीं पाए वो किसी को। तो इनको नोबेल प्राइज़ पता है 26 में मिला था, वो 1925 का, लेकिन इन्होंने रिसीव किया उसको 26 में। तो अब क्योंकि 26 तो हमारे यहाँ पास यहाँ डेट है भी नहीं, तो 1925 ही है, तो 1925 ही हम मार्क करेंगे। लेकिन कहीं अगर ऐसा हो कि 1925 ना आए 26 आए तो आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा 26 लगा दीजिएगा वहाँ पर, क्योंकि प्राइस 25 का था, लेकिन दिया उनको 26 में गया, ठीक है? पूरी कहानी को याद रखिएगा इसको कि <clears throat> उस ट्रस्ट को ये लगा कि कोई भी इस लायक नहीं है। Which of the play is not written by G B Shaw यानी कौन सा नाटक जी बी शॉ के द्वारा नहीं लिखा गया इनमें से? तो सेंट बेकेट उनके द्वारा नहीं लिखा गया है। फिर G B Shaw died in the year G B Shaw की मृत्यु किस वर्ष हुई? 1950 में हुई। The name of Raina's father is Raina के पिता का नाम आपको पता ही है, मेजर पेटकॉफ हैं। Who is the servant in the family of Raina who is associated with Luka तो आपको पता ही है कि निकोला है और लूका से संबंधित है। What is that Raina puts in the old coat Raina पुराने कोट में क्या रख देती है? That she hands over to Bluntschli जो कोट उसने ब्लंशली को दिया तो उसके अंदर क्या रख देती है? ए फोटोग्राफ अपना एक फोटोग्राफ रख देती है। आपको याद ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is it that Raina offers to Bluntschli यानी रैना क्या देती है ब्लंशली को टू ईट खाने के लिए when he first meets her in her bedroom जब वो पहली बार उसके बेडरूम में उससे मिलता है तो वो चॉकलेट्स देती है। Which play has not been written by Shaw यानी बर्नार्ड शॉ के द्वारा इनमें से कौन सा नाटक नहीं लिखा गया है? टेम्पेस्ट नहीं लिखा गया है। टेम्पेस्ट तो आपको मालूम ही है किसने लिखा है? विलियम शेक्सपियर ने लिखा है। Arms and the Man was published in देखिए यहाँ भी आ गया यही सवाल। Arms and the Man publish हुआ था। अब यहाँ इन्होंने सही डेट रख, दे रखी है इस किताब में। 1998 में पब्लिश हुआ था और इसलिए मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है प्रोड्यूस्ड इन सॉरी 19 नहीं है 1898 1998 मैंने गलत बोल दिया। 1898 में पब्लिश हुआ और 1894 में ये एवेन्यू थिएटर में प्रोड्यूस हुआ। तो अठारह सौ चौरानवे में अवेन्यू थिएटर में दिखाया गया और अठारह सौ अट्ठानवे में पब्लिश हुआ। अच्छे से नोट कर लीजिए, अपनी नोटबुक निकाल लीजिए, वीडियो पॉज कर लीजिए और लिख लीजिए कि अवेन्यू थिएटर में इसको अठारह सौ चौरानवे में प्रोड्यूस किया गया था और अठारह सौ अट्ठानवे में इसको पब्लिश किया गया था। <clears throat> नेक्स्ट है, in his plays Shaw deals with, यानी अपने नाटकों में शॉ दिखाता है क्या? एंटी रोमांटिक आउटलुक, यानी रोमांटिसिज्म के खिलाफ। एंटी माने खिलाफ होता है, रोमांटिसिज्म के आउटलुक माने दृष्टिकोण, तो उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो एंटी रोमांटिक है। The title of Arms and the Man, Arms and the Man का टाइटल हैज़ बीन टेकन लिया गया है from the first line of, पहली लाइन से द ए नीड, ए नीड की पहली लाइन से लिया गया है।
ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका था, लेकिन पहले पोइट का नाम दिया था, अभी उस पोइम का नाम दिया है जहाँ से लिया गया है। The court episode is concerned with the court of, court episode संबंधित है किसके कोर्ट से? मेजर पेटकॉफ के कोर्ट से। Who is chocolate cream soldier? ये आपको पता ही है, ब्लेंशली है chocolate cream soldier. Next, the basic theme of the Arms and the Man is, Arms and the Man की मूलभूत विषय वस्तु क्या है? Is the anti romantic attitude of, वो है एंटी रोमांटिक एटीट्यूड किसका? लव एंड वॉर, यानी प्रेम और युद्ध के uh, का एंटी रोमांटिक एटीट्यूड। यानी शुरुआत में तो बहुत रोमांटिक हैं uh, प्यार और युद्ध को लेकर सभी लोग, लेकिन बाद में सब एंटी रोमांटिक हो जाते हैं। Who is Catherine? Catherine कौन है? रैना की माँ है। Who is Nicola? Nicola कौन है? The man servant of Petkoff family, यानी पेटकॉफ फैमिली का मेल सर्वेंट है। <coughs> और लूका फीमेल सर्वेंट है। To whom is Sergius married at last? अंत में सर्जियस की शादी लूका से होती है। फिर है, अरे मैंने नीचे नहीं किया था। An officer should not trifle with a servant, एक ऑफिसर को एक नौकरानी के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। Who says to whom? आपको याद ही होगा, लूका कहती है ये बात सर्जियस से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, it is our duty, ये हमारा कर्तव्य है, टू लिव, जिंदा रहना, as long as we can, जितने लंबे समय तक हम जिंदा रह सकते हैं। Who says, कौन कहता है? ये बात ब्लेंशली कहता है। Who is the hero of the play? नाटक का हीरो कौन है? ब्लेंशली है। Who is the heroine of the play? नाटक की हीरोइन कौन है? रैना है। Arms and the Man is, Arms and the Man है अ ड्रामा ऑफ आइडियाज। जैसा मैंने पहले भी कहा था आपसे, जब दूसरी बुक में ये क्वेश्चन आया था तो वहाँ इसको प्रॉब्लम प्ले करार दिया गया था, लेकिन तब भी मैंने आपको वहाँ बताया था कि Arms and the Man और ड्रामा ऑफ आइडियाज़ है, लेकिन वहाँ क्योंकि ऑप्शन ही नहीं दे रखा था तो मजबूरी में हमने फिर प्रॉब्लम प्ले को टिक किया था। Arms and the Man is divided into, Arms and the Man को डिवाइड किया गया है तीन एक्ट्स में। <clears throat> Who said, किसने कहा? सोल्जर्स, अच्छा यहाँ नाइन और आना चाहिए, nine soldiers out of ten are born fools, यानी दस में से नौ सैनिक पैदाइशी मूर्ख होते हैं। कैप्टन ब्लेंशली ने कहा है। Who is Nicola? Servant of Major Petkoff. Sergius was found flirting with, Sergius को पकड़ा गया था, पाया गया था फ्लर्ट करते हुए, लूका के साथ फ्लर्ट कर रहा था वो। Bernard Shaw born at, Bernard Shaw कहाँ पर पैदा हुए थे, उनकी ईयर तो हम पहले ही बता चुके हैं और डबलिन ये भी बता चुके हैं। <clears throat> अब यहाँ थोड़ा और डिटेल में दे रखे हैं। Three Upper Synge Street Dublin. वैसे जो और एक दो जगह दे रखी है वेबसाइट्स पर, वो पोर्टो बेलो जगह दे रखी है। फिर है Shaw's formal education begin. Shaw का फॉर्मल एजुकेशन शुरू हुआ किसके अंडर? मिस कैरोलिन हिल के अंडर। हालाँकि इतना डिटेल्ड क्वेश्चन तो एग्ज़ाम में नहीं आना चाहिए कि भाई किसके अंडर, पर एग्जामिनर की क्या बात कहें, कुछ भी दे सकता है। Shaw became a junior clerk. Shaw, George Bernard Shaw एक जूनियर क्लर्क बने in the office of a firm of estate agents, यानी एक फर्म के ऑफिस में, एस्टेट एजेंट्स की एक फर्म में वो एक जूनियर क्लर्क बने। ऑन कब बने वो? यहाँ जो ऑप्शंस दे रखे हैं उनमें तो नवंबर वन एटीन एटी सेवन, वो सॉरी एटीन सेवेंटी वन। अब जो यहाँ पे ईयर्स दे रखे हैं, जैसे 1872 दे रखा है, 70 दे रखा है, ये तो ईयर्स ही गलत हैं, केवल ये ईयर्स सही दे रखा है 1871। यहाँ भी लेकिन नवंबर दे रखा है, जबकि मैंने और कई जगह देखा तो वहाँ पर अक्टूबर दे रखा था, अक्टूबर 1871 दे रखा था। तो 1871 ही वाला जवाब हम टिक करेंगे। Which of the novels has not been written by Shaw? तो इनमें से कौन सा नॉवेल शॉ ने नहीं लिखा है? The mayor of Casterbridge नहीं लिखा है। The mayor of Casterbridge के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं, ये टॉमस हार्डी ने लिखा है। बहुत अच्छा नॉवेल है, ज़रूर पढ़िएगा। Which of the dramas has not been written by Shaw? इनमें से कौन सा ड्रामा George Bernard Shaw ने नहीं लिखा है? राइवल्स नहीं लिखा है, ये शेरिडन ने लिखा है। बहुत ही अच्छा ड्रामा है ये भी राइवल्स। आ, मुझे अपलोड तो ये सभी करने हैं लेकिन टाइम लगेगा, अभी तो नहीं हो पाएगा। The plots of the plays of Shaw are, Shaw के नाटकों के जो प्लॉट्स होते हैं वो कैसे होते हैं? रियलिस्टिक होते हैं। Shaw wanted to expose, Shaw expose करना चाहते थे। एक्सपोज मतलब पोल खोलना चाहते थे। किसकी पोल खोलना चाहते थे भाई? The follies and vices of society, यानी जो समाज की बुराइयाँ हैं, है ना, कमियाँ हैं, उनकी पोल खोलना चाहते थे। Who are the pioneers of problem play in English drama? English drama में पायोनियर्स माने अग्रदूत होते हैं, अग्रगामी। कौन लोग हैं? शॉ और गॉल्सवर्दी हैं। फिर who comments unlike Mister Shaw Galsworthy makes no bid for popularity, यानी शॉ तो पॉपुलर होना चाहते हैं लेकिन गॉल्सवर्दी बहुत ज़्यादा अपनी पॉपुलैरिटी की ओर ध्यान नहीं देते। हालाँकि वो भी पॉपुलर हैं लेकिन वो उतना कोशिश में नहीं होते। तो ये बात किसने कही है? हेरोल्ड विलियम्स ने कही है। और गॉल्सवर्दी के ड्रामास भी अपने आप में बहुत अच्छे हैं। एक दो ड्रामा तो सिलेबस में रहता है लेकिन आपके सिलेबस में नहीं है अनफॉर्चुनेटली, एमए में तो है।
आ, उनका जो नाटक है जस्टिस, पहले हम पढ़ते थे तब था सिलेबस में, सिल्वर बॉक्स भी रहा था, इस वक्त अभी आपके सिलेबस में नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, आ, हम कहाँ थे, हेरोल्ड विलियम्स ने ये कहा है, ठीक है। फिर शॉ विजिटेड यूएसएसआर इन, या George Bernard Shaw USSR कब गए, 1931 में। Who is a professional soldier but essentially a human being, तो ये ब्लंशली है जो कि है तो एक व्यावसायिक सैनिक, लेकिन आ, पहले एक इंसान है, सैनिक बाद में है, पहले वो एक इंसान है। Who comments, Arms and the Man has two themes, one is war and the other is marriage, these themes are interwoven. A C Ward ने कहा है। According to Shaw, real love felt by men and women is. Shaw के अनुसार जो वास्तविक प्यार है आदमी और औरत के द्वारा जो महसूस किया जाता है वो एक बायोलॉजिकल अट्रैक्शन है, यानी कि जो हार्मोन्स होते हैं उनका बहाव होता है तो बायोलॉजिकल अट्रैक्शन होता है। In Arms and the Man Shaw brings, Arms and the Man में शॉ ब्रिंग्स आउट आना चाहिए वैसे, सामने लाता है क्या चीज़, हॉलोनेस ऑफ रोमांटिक लव। हालाँकि इस क्वेश्चन के जो तीन ऑप्शन दे रखे हैं वो तीनों ही <clears throat> सही हैं। The hollowness of society ये भी सही है, लेकिन अब जो चौथा ऑप्शन इसमें नन ऑफ these दिया गया है, होना चाहिए था ऑल ऑफ these, तो अब क्योंकि नन ऑफ these दे रखा है तो फिर हम the hollowness of romantic love को ही यहाँ टिक करेंगे। फिर question number 45, according to Chesterton, Chesterton के अनुसार Arms and the Man is built, Arms and the Man बना है not only on pathos but on bathos, न केवल पैथोस पर बल्कि बैथोस पर। What is bathos? तो बैथोस क्या होता है, वो एंटी क्लाइमैक्स होता है, यानी ऊँचे आदर्श पे पहुँच के चीज़ें बिल्कुल ज़मीन पे आ जाती हैं, धराशायी हो जाती हैं, ऊँचे आदर्श सारे धराशायी हो जाते हैं, तो ये एंटी क्लाइमैक्स है। In the beginning Raina's head is in the skies, शुरुआत में रैना का जो सिर है या दिमाग है वो आकाश में है। And she is engage to be married to, और उसकी सगाई हो चुकी है किससे शादी होने के लिए, सर्जियस के साथ शादी होने के लिए। In the beginning Sergius is surrounded with, शुरुआत में सर्जियस घिरा हुआ है मिलिट्री ग्लोरी से, यानी सैनिक आभा से। फिर नेक्स्ट देखते हैं question number 48, Raina is 23 years old, Raina 23 साल की है। बट ब्लंशली थिंक्स, लेकिन ब्लंशली सोचता है her as a girl of, कि वो एक लड़की है 17 ईयर्स की। ये ज़रूर याद रखिएगा कि एज तो उसकी 23 साल है, लेकिन ब्लंशली को लगता है कि वो 17 साल की लड़की है। Louka is a young and charming girl, Louka एक युवा और आकर्षक लड़की है। Whose work in the house of Petkoff, Who works, जो कि काम करती है in the house of Petkoff, Petkoff के घर में as a maid servant. Catherine Petkoff, Raina's mother, is a little above forty. ये पहले भी पढ़ चुके हैं आप, चालीस साल के ऊपर हैं वो कैथरीन। अब तक हम 105 क्वेश्चंस तो देख चुके हैं। आगे देखिए, ये एक और तीसरी किताब है, इसमें भी कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। Where is the Petkoff's house situated, यानी पेटकॉफ फैमिली का जो घर है वो कहाँ सिचुएटेड है। ये उन दोनों किताबों में से किसी में नहीं था ये वाला क्वेश्चन, और बहुत इंपॉर्टेंट भी है ये क्वेश्चन। The ड्रैगोमैन पास, ये आपको याद रखना है, ड्रैगोमैन दर्रे पर ये घर है, सिचुएटेड है। To which historical incident does the play deal, यानी इस नाटक में जो हिस्टोरिकल इंसिडेंट दिखाई गई है वो कौन सी है? Serbo Bulgarian war of 1885, यानी अठारह सौ पिचासी का बुल्गारिया और सर्बिया का युद्ध, इससे तो आप परिचित होंगे। अब देखिए वो प्रॉब्लम आ गई जिसकी मैं बात कर रही थी। यहाँ जो क्वेश्चन दे रखा है उसमें नाइन एटीन नाइन्टी फोर और एटीन नाइन्टी एट दोनों दे रखे हैं कि Arms and the Man कब पब्लिश हुआ। तो वही है कि भाई प्रोड्यूस 94 में हुआ और पब्लिश 98 में हुआ। To which age does G B Shaw belong? The modern age. तो George Bernard Shaw किस एज को, किस युग को बिलोंग करते हैं? मॉडर्न एज को, आधुनिक युग को। Which among the following does belong to the unpleasant plays of G B Shaw? ये जो नाटक दे रखे हैं चार, इनमें से कौन सा नाटक है जो कि अनप्लीजेंट प्लेज वाले कलेक्शन को बिलोंग करता है? तो वो है मिसेस वॉरेंस प्रोफेशन। फिर है next question, which among the following does belong to the pleasant plays of G B Shaw? इनमें से प्लीजेंट प्लेज को कौन बिलोंग करता है? वो Arms and the Man है, जो आपके सिलेबस में है, वो प्लीजेंट प्लेज वाले कलेक्शन में इंक्लूडेड है। आ, इसको ज़रूर आप याद रखिएगा। फिर next question seventh, which type of drama according to G B Shaw aims to force the spectator to face unpleasant facts? यानी आ, कौन से नाटक हैं जी बी शॉ के अनुसार जो कि फोर्स करते हैं, बाध्य करते हैं स्पेक्टेटर यानी कि दर्शक को टू फेस, सामना करने के लिए अनप्लीजेंट फैक्ट्स यानी कि अप्रिय तथ्यों को, तो वो है अनप्लीजेंट प्लेज। यानी अनप्लीजेंट प्लेज में जो कलेक्शन है, जो ड्रामाज इंक्लूडेड हैं, उनके फैक्ट्स अनप्लीजेंट हैं, यानी दर्शकों को अच्छे नहीं लगते। फिर है who was beholding the beauty of night, यानी रात की खूबसूरती को कौन निहार रहा था ऑन the balcony, balcony पर at the start of the play, नाटक की शुरुआत में, तो वो रैना थी, हीरोइन थी अपनी। In which country does the play take place, किस देश में ये नाटक होता है? तो आपको मालूम ही है कि ये नाटक बुल्गारिया में होता है। फिर इन द फर्स्ट एक्ट, पहले एक्ट में Who delivers the news कौन खबर देता है? Of the victory of the Bulgarian army Bulgarian सेना की जीत का समाचार कौन देता है? कैथरीन देती हैं। Who at the start of the play कौन नाटक की शुरुआत में runs away from the battlefield युद्ध क्षेत्र से भाग जाता है। वो है Bluntschli on the behalf of which army किस सेना के बिहाफ पर Bluntschli fights in the war Bluntschli युद्ध में लड़ता है तो वो सर्बियन सेना के बिहाफ पर लड़ता है, जबकि वो एक स्विस है, यानी स्विट्जरलैंड वासी है। What was the heroic deed यानी वो बड़ा साहसी काम क्या था परफॉर्म्ड बाय सर्जियस जो सर्जियस के द्वारा किया गया at the beginning of the play नाटक की शुरुआत में। वो था लीड अ कैवेलरी चार्ज यानी घुड़सवारों के आक्रमण को उसने लीड किया, उसका नेतृत्व किया। What did make Sergius cavalry charge victorious यानी सर्जियस का जो घुड़सवारों का आक्रमण था, वो विजयी कैसे हुआ? किस चीज़ ने उनको विजयी बनाया? The Serbians had the wrong cartridges ये तो आप पहले भी जान चुके हैं कि सर्बियन सेना के पास गलत कारतूस थे। फिर है what does Bluntschli compare a cavalry charge to तो ब्लंशली किस चीज़ से तुलना करता है घुड़सवारों के आक्रमण का? वो तुलना करता है peas being thrown at the window जैसे कि मटर के दाने खिड़की पर फेंक दिए गए हों। फिर next question with which literary character किस साहित्यिक पात्र से does Bluntschli compare Sergius Bluntschli Sergius की तुलना करता है। ब्लंशली डोन क्विक्सोट से सर्जियस की तुलना करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। फिर है हुज पिक्चर किसकी तस्वीर डज रैना कीप रैना रखती है इन हर रूम अपने कमरे में at the beginning of the play नाटक की शुरुआत में। किसकी तस्वीर रखती है? आपको याद ही होगा सर्जियस की तस्वीर रखती है। What does Raina boast about her house Raina किस चीज़ की शेखी बघारती है अपने घर के बारे में? For the library of her house कि उसके घर में एक लाइब्रेरी है। लाइब्रेरी होना बड़े गर्व की बात है पेटकॉफ फैमिली के लिए। किसी के भी लिए वैसे तो गर्व की बात है, घर में लाइब्रेरी कहाँ होती है लोगों के। In act first what does Louka tell act first में लूका क्या बताती है रैना एंड कैथरीन को टू बी डन के किया जाना है। फासन द विंडोज़ के खिड़कियाँ बंद की जानी है। Where does Bluntschli hide in Raina's bedroom तो रैना के बेडरूम में ब्लंशली कहाँ छिपता है? वो उसके बिहाइंड the curtains पर्दों के पीछे छपता है। What does Bluntschli use Bluntschli किस चीज़ का प्रयोग करता है? As a weapon against Raina Raina के खिलाफ हथियार के रूप में अ क्लोक क्लोक माने शॉल या लबादा आप कह सकते हैं। जिससे रैना अपने आप को ढकती है तो वो उसको हथियार के रूप में यूज़ करता है कि मैं तुम्हें ये क्लोक नहीं दूँगा और तुम इस भेष में दरवाज़ा नहीं खोलोगी कि तुम्हारे ऑफिसर्स अंदर आएँ और तुम्हें ऐसा देखें।
What does Bluntschli accidentally leave Bluntschli क्या चीज़? एक्सीडेंटली मतलब संयोग से छोड़ देता है ऑन the Ottoman दीवान पर when hiding जब वो छिपा होता है तो वो his pistol अपनी पिस्टल छोड़ देता है गलती से। Who realises कौन महसूस करता है कि रैना is hiding Raina छिपा रही है एन एनिमी सोल्जर एक दुश्मन सैनिक को रैना ने छिपाया हुआ है, ये बात कौन रियलाइज़ करता है? ये बात लूका रियलाइज़ कर लेती है। To whom does Raina inform about Bluntschli hiding in her room Raina किसको सूचना देती है कि ब्लंशली उसके कमरे में छिपा हुआ है? वो अपनी माँ कैथरीन को बताती है ये बात। What happens when Raina leaves to find her mother क्या होता है जब रैना अपनी माँ को बुलाने जाती है? उस वक्त क्या होता है? ब्लंशली फॉल्स एस्लीप ब्लंशली सो जाता है। तभी तो रैना कहती है लौट के पुअर डियर उसको सोते हुए को देखकर। सोता हुआ आदमी बड़ा भोला सा लगता है ना, कोई भी आदमी सो रहा हो तो बड़ा भोला सा प्यारा सा लगता है। तो वो कहती है पुअर डियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do Raina and Catherine lend यानी रैना और कैथरीन क्या चीज़ उधार देती हैं? The Serbian soldier Bluntschli Serbian सैनिक ब्लंशली को टू एस्केप बच निकलने के लिए तो वो कोट देती हैं मेजर पेटकॉफ का। What was kept by Raina in the old coat ये आपको याद ही है कि पुराने कोट में उसने एक पोर्ट्रेट रखा था, अपना एक फ़ोटो रख दिया था। What is the nickname coined by Raina for Bluntschli nickname आपको ये पता ही है चॉकलेट क्रीम सोल्जर वो उसका नाम रखती है। What does Catherine Petkoff wear on all occasions हाँ तो ये आपको याद रखना है, ये पहले नहीं आया क्वेश्चन कभी कि सभी अकेजन्स पर, सभी अवसरों पर कैथरीन क्या पहने रहती हैं? वो टी गाउन पहने रहती हैं। To whom is Louka betrothed in act second वो निकोला में निकोला से उसकी सगाई हो रखी होती है, लोगों को यही मालूम है कि निकोला से सगाई हो रखी है लूका की। एक्ट सेकंड तक तो यही होता है, बाद में पता चलता है कि सगाई वगाई कुछ नहीं हुई थी, उसको प्रोटेक्शन देने के लिए ऐसी अफवाह उड़ा दी थी। फिर है what were Louka and Nicola discussing at the beginning of act second act second की शुरुआत में लूका और निकोला क्या चीज़ डिस्कस कर रहे थे? The secrets of Petkoff family Petkoff family के रहस्य डिस्कस कर रहे थे। Which machine is used by Catherine to call the servants in the house an electric bell यानी कैथरीन के द्वारा क्या, कौन सी मशीन प्रयोग की जाती है अपने घर में नौकरों को बुलाने के लिए? वो इलेक्ट्रिक बेल का प्रयोग करती हैं। पहले तो आवाज़ देकर बुलाया जाता था, लेकिन उन्होंने अभी अभी इलेक्ट्रिक बेल लगवाई है। Why does Sergius resign Sergius त्यागपत्र क्यों दे देता है फ्रॉम the army सेना से? Army commission after winning the war युद्ध जीतने के बाद। He was not promoted क्योंकि उसको प्रमोशन नहीं दिया गया है। What kind of favour do Major Petkoff and Sergius ask Bluntschli यानी मेजर पेटकॉफ और Sergius क्या फेवर चाहते हैं ब्लंशली से? तो वो मूवमेंट ऑफ रेजिमेंट्स, रेजिमेंट्स का मूवमेंट चाहते हैं। फिर है what kind of behaviour does Sergius do to Louka while speaking secretively in the library. तो सर्जियस लूका से कैसा व्यवहार करता है जब चुपचाप उससे बात कर रहा होता है लाइब्रेरी में? हर्ट्स हर रिस्ट, उसकी कलाई पर चोट मार देता है, उसकी बाह पर चोट मार देता है, निशान पड़ जाते हैं, इतनी ज़ोर से उसकी बाह पकड़ लेता है। फिर what kind of job does Nicola get at the end of the play. नाटक के अंत में निकोला को क्या जॉब मिलता है? मैनेजर ऑफ अ होटल, वो एक होटल का मैनेजर बन जाता है। What is revealed in act third about Bluntschli. Act third में ब्लंशली के बारे में क्या रिवील होता है? His father was very rich, कि उसके पिता बहुत अमीर थे। I wonder whether all his heroic qualities and his soldiership might not prove mere imagination when he went into a real battle. Who does speak this statement in the play? ये स्टेटमेंट किसने बोला है? ये बात रैना ने बोली है। और सारे स्टेटमेंट्स के बारे में मैं आपसे यही कहूँगी कि आप इनको रट नहीं सकते, आपको याद ही नहीं रहेंगे। आपको पूरा वीडियो जो मैंने अपलोड किए हैं पूरे नाटक के, वो देखना बहुत ज़रूरी है, तभी ये सब आप याद रख पाएंगे किसने किससे कहा, क्या कहा। All of them, dear lady, all of them, believe me, it is our duty to live as long as we can. Who does speak this statement in the play? तो ये कौन बोलता है कि भाई हमारी ड्यूटी है, हमारा कर्तव्य है जितने लंबे समय तक हम जिंदा रह सकें, जिंदा रहना। ये बात ब्लंशली कहता है। You have the soul of a servant, तुम्हारे अंदर एक नौकर की आत्मा है। Who does speak this statement in the play? ये स्टेटमेंट कौन देता है इस नाटक में? ये लूका बोलती है। और किससे बोलती है? निकोला से बोलती है। ये आपको याद रखना है। वो कहती है तुम्हारे अंदर नौकर की आत्मा है, मेरे अंदर नहीं है, और तुम नौकर ही रहोगे। तो ये बात लूका कहती है निकोला से। फिर आगे देखते हैं। I think we two have found the higher love, मुझे लगता है कि हम दोनों ने ऊंचा प्यार प्राप्त कर लिया है। When I think of you, जब मैं तुम्हारे बारे में सोचती हूँ, I feel, मैं महसूस करती हूँ, that I could never do a base deed, कि मैं कभी कोई बुरा काम नहीं कर सकती, और थिंक एन इग्नोबल थॉट, और कभी मैं एक नीच विचार नहीं सोच सकती। Who does speak this statement in the play? ये शब्द कौन बोलता है इस नाटक में? सर्जियस तो नहीं मुझे लग रहा है। मैं कभी बुरा काम नहीं कर सकता होना चाहिए फिर तो, है ना। मैंने तो इसको ट्रांसलेट, मुझे लगा कि ये बात आ, ये रैना ने बोली है मेरे, मुझे तो लग रहा था, लेकिन यहाँ पर सर्जियस है। एक मिनट में कंफर्म कर लूँ। तो बेटा मैंने बुक में देख लिया, ये रैना का ही स्टेटमेंट है और अब यहाँ ऑप्शंस में रैना इन्होंने दे भी नहीं रखा, ये बुक वालों की गलती है, इसलिए ये सर्जियस पर टिक लगा हुआ है, सर्जियस पर गलत टिक है। सर्जियस इसका सही जवाब नहीं है, इसका सही जवाब रैना है, क्योंकि डायलॉग मुझे तो याद था, फिर भी मैंने बुक में से एक बार कंफर्म किया जब यहाँ रैना मुझे ऑप्शंस में नहीं दिखी। और जिन लोगों ने मेरे साथ वीडियो देखे होंगे मेरे अपलोड किए हुए, उनको भी याद होगा कि ये जो स्टेटमेंट है ये रैना का है। ठीक है, तो आप याद रखिएगा ये रैना का स्टेटमेंट है। फिर आ, हम ये लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। This hand is more accustomed to the sword than to the pen. Who does speak this statement in the play? यानी ये हाथ अपने हाथ के लिए कहता है कि ये हाथ ज़्यादा अभ्यस्त है तलवार का बजाय पेन के। तो ये बात तो सर्जियस कहता है, ये तो सही है, ये जवाब सर्जियस ही आएगा इसका जवाब। तो ये बात सर्जियस ने कही है कि भाई मेरा हाथ तलवार चलाने में का ज़्यादा अभ्यस्त है बजाय पेन चलाने के। ये एक और चौथी किताब है, इसके सारे क्वेश्चंस तो मैं नहीं आपको कराऊंगी क्योंकि बहुत फिर रिपीटेशन हो जाएगी, लेकिन कुछ क्वेश्चंस हैं देख लीजिए जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। एक तो वो जो एक्ट वाला है ना कि ये थ्री एक्ट प्ले है, ज़रूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जनरली फाइव एक्ट प्लेज होते हैं आपके सिलेबस में, आ, लेकिन ये थ्री एक्ट प्ले है, ज़रूर याद रखिएगा। और दूसरा ये Bulgaria was at war with Bulgaria जो लड़ाई कर रहा था सर्बिया से, पहले भी मैं इस क्वेश्चन को कई बार करा चुकी हूँ, लेकिन आपके लिए इम्पोर्टेंट है। Who was Luka ये आप जानते ही हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। Who entered Raina's room in the dark, ये भी आप जानते हैं। लेकिन यहाँ जो ऑप्शंस हैं ना उसमें ब्लंशली का नाम ना देके अ फ्यूजिटिव दिया है, है ना, कि एक भगोड़ा, ब्लंशली भगोड़ा था, युद्ध से भागा था, इसलिए मैंने आपको मार्क कर दिया। Who said soldiers, nine soldiers out of ten are born fools, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले भी दो तीन बार आ चुका और अभी इस बुक में भी आया ही है। आ, तो ये तो कैप्टन ब्लंशली ने कहा है। Who was called chocolate cream soldier, ये तो आपको मालूम है कैप्टन ब्लंशली को कहा जाता है। कैप्टन ब्लंशली कौन है ये आपको पता ही है, Swiss officer serving in Serbian artillery. ये एक <coughs> स्विस ऑफिसर है, स्विट्ज़रलैंड का अफसर है और सर्बियन सेना में काम कर रहा है।
और देखिए who shattered Raina's illusion about war and romance किसने छितरा दिया, यानी तितर बितर कर दिया रैना का इल्यूज़न यानी जो रैना का भ्रम था युद्ध और रोमांस के बारे में, प्यार के बारे में, वो कैप्टन ब्लंशली ने ही किया। Captain Bluntschli revisited the Petkoffs Captain Bluntschli फिर से पेटकॉफ से मिलने आया। किस लिए आया था वो? यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो डी है। रिटर्न the coat दिख रहा है कि नहीं? चलिए अब दिख रहा होगा। कोट लौटाने के लिए return the coat loaned to him जो उसको उधार दिया गया था by Lady Catherine Lady Catherine के द्वारा। तो किताबें मेरे पास बहुत हैं क्योंकि Arms and the Man हमेशा हमारे यहाँ सिलेबस में रहा है बीए में तो किताबों के तो ढेर हैं और लेकिन ज़्यादा और क्वेश्चन मैं देखूँगी तो वो रिपीटेशन ही होती है। और जो कोटेशन वाले क्वेश्चंस हैं उनके बेहतर जवाब आप तभी दे पाएँगे जब आपने ड्रामा पढ़ा होगा। तो फिर से मैं ये वीडियो अब बंद करने जा रही हूँ और गुजारिश आपसे फिर से मेरी यही है कि आप वो वीडियोस जो डिटेल वीडियोस हैं, सेवन वीडियोस हैं, वो उनको ज़रूर देख लीजिए। किसने क्या कहा, किससे कहा, वो आपको तभी याद रहेगा जब आप वो डिटेल्ड वीडियोस देखेंगे। आप मुझसे ज़्यादा बिज़ी तो नहीं होंगे। मैंने अपने इतने बिज़ी टाइम में से टाइम निकाल कर इतनी मेहनत से वो वीडियोस आपके लिए बनाए हैं, तो उनको ज़रूर देख लीजिएगा। आपसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ये सब तो मैं ना पहले कहा है और ना मैं आज भी नहीं कह रही, मुझे ज़रूरत भी नहीं है। ये सारे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए अपलोड करती हूँ जिससे आपको मदद मिले। बाकी मेरी आ, अपनी कोई हसरतें नहीं है कि भाई लाइक शेयर या सब्सक्राइब करो, बिल्कुल मत करो, लेकिन पढ़ लीजिए, आपको मदद मिलनी चाहिए। आ, मेरा जो उद्देश्य होता है वो यही होता है कि मेरे जो देखने वाले हैं, व्यूअर्स हैं, उनकी कुछ हेल्प हो जाए। ठीक है, वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।